Leetcode question number 14 longest common prefix. Question तो आपने पढ़ ही लिया होगा लीट कोड पे, अगर नहीं पढ़ा होगा तो इसको पॉज करके पढ़ लीजिए।
अबे साले तभी।
क्वेश्चन में हमें एक स्ट्रिंग ऑफ एरे गिवन है। एग्जाम्पल समझते हैं, देखो यहाँ पे इनपुट स्ट्रिंग गिवन है आपको फ्लावर फ्लो फ्लाइट, है ना। यहाँ पे लॉन्गेस्ट कॉमन प्रीफिक्स निकालना है। इसका मतलब क्या हुआ, प्रीफिक्स क्या होता है जो पहले लगाया जाता है ना, और सफिक्स जो बाद में लगाया जाता है,
हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा।
ठीक है। तो फर्स्ट लगाना है हमें लॉन्गेस्ट कॉमन प्रीफिक्स निकालना है। तो ये तीन स्ट्रिंग्स गिवन है, इन तीनों के हमें लेटर स्टार्टिंग से लेटर्स चेक करने हैं और जहां तक लॉन्गेस्ट कॉमन रहेगा वो आउटपुट में आना चाहिए। फॉर एग्जांपल जहाँ पे देखिए अगर हम लोग, तो फर्स्ट क्या है इसके अंदर एफ, इसमें भी एफ, इसमें भी एफ। सेकंड आ गया एल, इसमें भी एल, इसमें भी एल, इसमें भी एल। थर्ड आ गया ओ, ओ इसमें भी, ओ इसमें भी, ओ इसमें नहीं है, तो मतलब कॉमन प्रीफिक्स कौन सा आ जाएगा लॉन्गेस्ट, fl. तो हमारा आउटपुट में कौन सा आ जाएगा, fl आ जाएगा। सिमिलरली अगर यहाँ देखें तो डी आर सी तीनों अलग है, इसलिए मतलब यहाँ पे कुछ भी नहीं आएगा। सिंपल। अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। देखो
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
ये इसका सॉल्यूशन है। सिंपल। देखो हम क्या करेंगे, जैसे मान लो आपके पास कोई एग्जांपल लेते हैं पहले एक बार, हमने एग्जांपल लिया फ्लो, है ना, फ्लावर, और तीसरा कर लेते हैं फ्लोटर, ठीक है ना। इन तीनों का एग्जांपल लेते हैं अपन। चलो तो हम क्या करेंगे, आपको पहले एक बेसिक में एल को समझाता हूँ अपन कैसे इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। हम क्या करेंगे, सबसे पहले एक लेंगे, एक इंटीजर लेंगे आई, है ना, इसको चेक करेंगे स्टार्टिंग, मतलब आपको पहले बेसिक समझाता हूँ मैं। बेसिक क्या करेंगे हम लोग इसके अंदर कि स्टार्टिंग के जो लेटर ना वो चेक करेंगे, ठीक है। अगर ये तीनों सेम आ गया तो इसको एक नए वेरिएबल में डाल देंगे cp। मान लो cp लिया मैंने, यहाँ देखो cp ले रखा है मैंने, एक एम्प्टी स्ट्रिंग ले रखा है, ठीक है, इसमें डाल देंगे इसको, f डाल देंगे। फिर अब चेक करेंगे l, तो l भी आ जाएगा। फिर चेक करेंगे o, तो o भी आ जाएगा। फिर चेक करें w, w और यहाँ पे t, तो वो नहीं आएगा। क्लियर। तो पहले इतने एल्गो को अपन इंप्लीमेंट करते हैं। देखो सबसे पहले कहा कि एक अपने को एम्प्टी स्ट्रिंग चाहिए, तो मैंने एक cp लिया एम्प्टी, ठीक है। अब मैंने ले लिया for i in range length string of zero. तो यहाँ पे अगर मैं ये स्ट्रिंग्स, इसको ये स्ट्रिंग्स अपना एरे है, तो ये जीरो, ये वन और ये इंडेक्स टू। अब जीरो वाले की लेंथ निकालनी है तो कितना आएगा, जीरो, कितना है लेंथ कितनी है, वन टू थ्री फोर, तो यह जाएगा फोर तक। और कहाँ से फोर तक जाएगा, जीरो से फोर तक जाएगा। इसका मतलब कौन कौन सी वैल्यू आएगी आई के अंदर, पहले आएगी जीरो, फिर आएगा वन, फिर आएगा टू और फिर आएगा थ्री और फोर नहीं आएगा। यहाँ तक बात समझ में आया आपको, ठीक है। सबसे पहले अगर फर्स्ट इटरेशन की बात करें तो सबसे पहले आई की वैल्यू कितनी आएगी, जीरो आएगी, ठीक है। फॉर एस नेक्स्ट हमने अंदर एक और लूप लगाया है जिसमें हम एरे स्ट्रिंग ऑफ एरे को इटरेट कर रहे हैं। फॉर एस इन स्ट्रिंग्स, अगर एस बोलूंगा तो ये एस सबसे पहले लेगा फ्लो, फिर लेगा नेक्स्ट इटरेशन में लेगा फ्लावर और नेक्स्ट इटरेशन में लेगा फ्लोटर, ठीक है। अब मान लो यहाँ पे अगर एस की वैल्यू है हमारे पास स्टार्टिंग में फॉर एस इन स्ट्रिंग्स करेंगे तो यहाँ पे लेगा ये फ्लो, ठीक है, समझ में आया मैं। तो फ्लो, इस फ्लो को देखो अब, इस फ्लो को अब देखो यहाँ पे एक और अंदर कंडीशन लगा रखी है मैंने, if I is equal to equal to length, इसको हम बाद में चेक करेंगे, पहले आगे वाली कंडीशन ये चेक करो आप। इसमें तो क्या आएगा, एस आई, अगर फ्लोटर है, फ्लो है, तो फ्लो में अब आई के लिए क्या चल रही है, ऊपर से जीरो चल रही है, तो एस आई मतलब एस और ब्रैकेट में जीरो, तो कौन सा है फर्स्ट लेटर, कौन सा है यहाँ पे जीरो, यहाँ पे है एफ, तो एफ आ जाएगा, is not equal to S string zero, string zero मतलब ये जो एरे है इसमें जीरो पे कौन सा एलिमेंट था, फ्लो ही था, तो फ्लो में क्या था, जीरो का आई, आई की वैल्यू भी जीरो चल रही है ऊपर से, तो यहाँ पर भी एफ आ जाएगा, एफ इक्वल टू एफ, ठीक है। तो ये हो गया एफ इक्वल टू एफ। अब वापस जब ये इतने लूप के अंदर अब नेक्स्ट पास स्ट्रिंग कौन सा लेगा, ये फ्लावर स्ट्रिंग लेगा, तो फ्लावर के अंदर फिर से आई की वैल्यू क्या है जीरो, तो ये एफ चालू होगा, और इसके इसके वाले इसके आई की वैल्यू एफ को किससे कंपेयर करेगा, जो जीरो के अंदर आई की वैल्यू थी, तो जीरो के अंदर मतलब इस वाले स्ट्रिंग के अंदर आई की वैल्यू कितनी थी, एफ थी, तो इससे कंपेयर कर देगा ये,
समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो?
ठीक है। अगर यहाँ ब्रेक नहीं हुआ तो फिर से ऊपर जाएगा ये, फिर इसको उठाएगा, इसका एफ भी फर्स्ट से कंपेयर करेगा, अगर तीनों में ही नहीं होगी तो फिर फाइनली ये क्या करेगा, cp के अंदर एफ डाल देगा। तो ये अब ये पूरा लूप खत्म हो चुका है, तो ये पूरा लूप क्लियर हुआ, ये क्लियर हुआ, फिर से ऊपर गए। अब आई की वैल्यू क्या आ गई, यहाँ से टू आ गई, ठीक है। अब आई की वैल्यू सॉरी पहले जीरो थी, अब वन आई आई की वैल्यू, ठीक है। अगर वन लेंगे इसके अंदर तो वन में स्ट्रिंग वन, अब ये आई के लिए वन है, एस वन क्या हो जाएगा, एल हो जाएगा, एल। और तो फर्स्ट का चेक करेगा तो यहाँ पे भी एल ही आएगा, तो सेम हो जाएगा। फिर वापस घूमेगा, फिर चेक करेगा, इसका चेक करेगा, इसका एल चेक करेगा, इसके एल के साथ सेम आ जाएगा, इसका एल चेक करेगा, इसके एल के साथ ये भी सेम आ जाएगा, तो फिर से इसमें एफ एल डाल देगा, सिमिलरली ओ डाल देगा, है ना। और फिर डब्ल्यू चेक करने जाएगा तो डब्ल्यू इक्वल नहीं आएगा तो रिटर्न क्या कर देगा, cp. अगर इक्वल जैसे ही अगर नहीं आएगा, ये वाली कंडीशन ट्रू हो जाएगी तो रिटर्न cp. तो इस टाइम cp की वैल्यू क्या थी, एफ एल ओ थी, which is our correct answer.
रुको जरा, सबर करो।
अब बात है कि यहाँ पे एक कंडीशन और लिख रखी है, देखो ये एच केस है, ये कौन सा एच केस है, मान लो अगर यहाँ पे फ्लावर, अगर मान लो यहाँ पे होता F L flow comma F L comma floater, है ना, तो हम जब इसको चेक करते तो एफ आता, एफ सब में एफ सी पी में क्या आया था, पहले एफ आता, सही है, फिर नेक्स्ट में एल आता, ये भी सही है। नेक्स्ट जो ओ चेक करने जाता तो ओ में क्या आता, यहाँ पे तो खत्म हो जाता, है ना। जब इसका इंडेक्स चेक करते यहाँ पे तो कोई वैल्यू है ही नहीं, तो क्या होता, आउट ऑफ इंडेक्स एरर आया था, out of index. इस एरर से बचने के लिए हमने क्या किया, यहाँ पे कंडीशन डाली कि जब भी ये आई की जो वैल्यू है ये इस लेंथ से, जब हम एक एक करके तीनों चेक कर रहे हैं, अगर इस लेंथ के बराबर हो गई आई की वैल्यू तो लेंथ के बराबर हो जाएगी, मतलब मान लो इसके अंदर जब ये थ्री जीरो वन टू वाला जीरो वन टू चेक कर रहा था यहाँ पे, ये टू करते टाइम तो एरर आया है, पर टू करते टाइम एरर आने से पहले ही क्या होगा, यहाँ पे ये two is equal to length of S हो जाता, लेंथ ऑफ ई हो जाता और इसके बराबर आता टू के, तो यहाँ पे क्या होता है, ये आपको वापस से रिटर्न सी पी कर देता और हमारे पास कोई भी एरर नहीं आती।
खत्म, bye bye, tata, good bye, गया।